तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं One Liner जो सीरीज़ हमारा चल रहा है उसका सेट नंबर फाइव। उम्मीद है कि आपने इससे पहले के सभी सेट को देख रखा होगा और जो भी क्वेश्चन इसमें कराए जा रहे हैं उन सभी को अच्छे से याद रखिए। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न ये कि रैयतवाड़ी व्यवस्था सत्रह सौ बानवे में मद्रास प्रेसिडेंसी के किस जिले में सर्वप्रथम लागू की गई थी? तो सर्वप्रथम जो लागू की गई थी वो बारामहल जिले था। बारामहल जिले में, मद्रास के बारामहल जिले में रैयतवाड़ी व्यवस्था। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न ये बनता है कि विनय पिटक का संकलन किसने किया था? विनय पिटक त्रिपिटक का भाग है और विनय पिटक का जो संकलन उपाली के द्वारा किया गया था और इसमें संघ के नियम के बारे में उल्लेख किया गया। सुत्त पिटक के संकलनकर्ता आनंद को माना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न ये है, भारतीय ध्वज का वर्तमान स्वरूप अपनाया गया कब? तो ये अपनाया गया था बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। नेक्स्ट प्रश्न है कि टी के माधव को प्रसिद्धि मिली थी कब? टी के माधव को प्रसिद्धि मिली थी वाइकोम मंदिर सत्याग्रह। देखिए, वाइकोम मंदिर सत्याग्रह बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ से ध्यान दीजिएगा, कई सारे प्रश्न बनते हैं। वाइकोम मंदिर सत्याग्रह उन्नीस सौ चौबीस में हुआ था और यह एक अहिंसक विद्रोह था। यह विद्रोह क्षेत्र में मौजूद कठोर और दमनकारी जो जाति व्यवस्था थी उसके खिलाफ की गई थी। इसमें होता यह था कि इसमें जो निचली जाति के लोग थे, यानी अछूत जो लोग माना जाता था, उनको वाइकोम मंदिर में प्रवेश करने से रोका जाता था। इस वजह से ये अहिंसक विद्रोह किया गया था। टी के माधवन के नेतृत्व में ये जो कि विद्रोह हुआ और कांग्रेसी ये नेता थे टी के माधवन। इस आंदोलन में मार्च उन्नीस सौ पच्चीस में गांधी जी ने जो कि भाग लिया था, वाइकोम पहुंचे थे उन्नीस सौ पच्चीस में। और अगर आपसे पूछा है कि ये जो आंदोलन था आधिकारिक रूप से कब वापस लिया गया, तीस नवंबर उन्नीस सौ पच्चीस को। तीस नवंबर उन्नीस सौ पच्चीस को ये जाकर के वापस ले लिया गया था। अतरंजी खेड़ा कहाँ पर पड़ता है? अतरंजी खेड़ा पुरातात्विक स्थल है उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट प्रश्न है कि उतनूर जो कि नौपाषाण स्थल है कर्नाटक में पड़ता है, कर्नाटक में, तो इसको याद रखिएगा कर्नाटक में। और कर्नाटक से संबंधित एक प्रश्न में मैंने ये भी आपको बताया था कि राख का टिल्ला मिला है संगन कल्लू से, कर्नाटक के संगन कल्लू से, राइट। नेक्स्ट है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना का प्रतिनिधित्व कितने थे? यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो अठारह सौ पचासी में की गई थी उस वक्त प्रतिनिधित्व के रूप में बहत्तर सदस्यों ने इसमें भाग लिया था। और प्रथम अधिवेशन यानी प्रथम जो अध्यक्षता की गई थी उसके अध्यक्ष कौन थे? तो डब्ल्यू सी बनर्जी, भूमेश चंद्र बनर्जी थे। बम्बई में इसका आयोजन किया गया था। तारीख ए मुबारक शाही के लेखक कौन है? तारीख ए मुबारक शाही के लेखक याहा याहनिस सरहिंदी को माना जाता है, यानी सरहिंदी। दो हज़ार एक से ग्यारह की दशकीय वृद्धि दर कितनी दर्ज की गई है? तो सत्रह दशमलव छः चार प्रतिशत, सत्रह दशमलव छः चार प्रतिशत।
नरमा क्या है? नरमा क्या है? उत्तरी पश्चिमी भाग में अमेरिकी कपास है। नरमा क्या है? उत्तरी पश्चिमी भाग में अमेरिकी कपास है। पिटमय मृदा, पिटमय मृदा बिहार के उत्तरीय भाग में देखने को मिलता है। उत्तरी भाग में पिटमय मृदा देखने को मिलता है। ओणम का उत्सव किस देवता की जयंती के उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष मनाया जाता है? ओणम तो ये भगवान वामन जो है उनके जयंती के रूप में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। H Y V, H Y V जो है वो इसका फुल फॉर्म क्या होता है? एच वाई वी तो हाई एल्डिंग वेराइटीज़ होता है, याद रखिए। बराबर हिल्स बिहार में कहाँ देखने को मिलता है, जिसे हम लोग लोमल, आ, लोमस ऋषि की गुफा भी जानते हैं, लोमस ऋषि की गुफा के नाम से भी जानते हैं बराबर के पहाड़ी को। ये बिहार के जहानाबाद ज़िले में पड़ता है, बिहार के जहानाबाद ज़िले में पड़ता है। अगला है कि इंडियन नेशनल आर्मी का गठन कब किया गया? तो 1942 में जापान में 1 सितंबर 1942 को। दक्षिण भारत में प्रथम हिंदू गुफा मंदिरों का निर्माण किसने कराया था? दक्षिण भारत में प्रथम हिंदू गुफा मंदिर का निर्माण कराया गया था महेंद्र वर्मन प्रथम के द्वारा, महेंद्र वर्मन के द्वारा। मामल शैली की शुरुआत किसने की थी? मामल शैली की शुरुआत नरसिंह वर्मन प्रथम ने किया था। महाबलीपुरम के रथ मंदिर का निर्माण इन्होंने कराया मामलपुरम में और इसी शैली के नाम से कराया था, यानी मामल शैली के नाम से। भारत का स्वर्ण युग, अच्छा नरसिंह वर्मन प्रथम ने तो रथ मंदिर बनवाया, साथ ही साथ कैलाश नाथ और वैकुंठ मंदिर जो कि कांची में स्थित है नरसिंह वर्मन द्वितीय ने बनवाया था। ठीक है, भारत का स्वर्ण युग गुप्त काल को माना जाता है। प्रारंभिक वैदिक काल में किस नदी के तट पर दशराज युद्ध लड़ा गया था? तो ये परुषड़ी यानी जो रावी नदी था उसके तट पर। किस चीनी यात्री ने भीनमाल की यात्रा की थी? तो देखिए भीनमाल की यात्रा हेनसांग ने किया था और भीनमाल की जो खोज की गई थी रत्न चंद्र अग्रवाल के द्वारा की गई थी और भीनमाल राजस्थान में पड़ता है और भीनमाल का सर्वप्रथम पहली बार उल्लेख हर्षचरित्र में देखने को मिलता है। अब आप नीचे कमेंट करके बताइए कि हर्षचरित्र की रचना किसने की थी। अमित्रघात के नाम से प्रसिद्ध कौन थे? तो बिंदुसार अमित्रघात, अमित्रघात के नाम से प्रसिद्ध है। दक्षिण का अशोक के नाम से किसको जाना जाता है? दक्षिण के अशोक अमोघ वर्ष प्रथम को माना जाता है और ये राष्ट्रकूट वंश के शासक थे जिन्होंने कविराज मार्ग की रचना की है कन्नड़ भाषा में और साथ ही साथ प्रश्नोत्तर रत्नामालिका, रत्नमालिका संस्कृत भाषा में इनकी ही रचना है अमोघ वर्ष प्रथम की। दिग्निकाय की बात करें तो ये प्रसिद्ध बौद्ध ग्रंथ है, दिग्निकाय प्रसिद्ध बौद्ध ग्रंथ है, याद रखिएगा। इसके बाद अगला सवाल है कि राष्ट्रीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर पड़ता है? देहरादून के अंतर्गत। बगलिहार परियोजना, भारत पाक बगलिहार परियोजना चिनाब नदी पर यह बनाया गया। कुकी जनजाति का संबंध किस राज्य से? कुकी जनजाति हो जाता है मणिपुर के साथ। उत्तरी प्रशांत महासागर के अंतर अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के विचलन का क्या कारण है? तो एलुसियन जो द्वीप समूह है उसके कारण यहाँ पे विचलन कहा जाता है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के विचलन का कारण एलुवी, एल्यूसियन जो द्वीप समूह है उसके कारण।
ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो माउंट कोसेस्क्यू। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सर्वोच्च शिखर माउंट कोसेस्क्यू। प्लेट विवर्तनिक सिद्धांत हैरी हेस ने दिया था, हैरी हेस ने। एयरबेस ज्वालामुखी कहाँ पर है? एयरबस ज्वालामुखी अंटार्कटिक महाद्वीप में देखने को मिलता है। उरुग्वे दौर वार्ता किस संगठन के स्थापना के परिणाम स्वरूप हुई थी? उरुग्वे दौर वार्ता जो है वो विश्व व्यापार संगठन की स्थापना के परिणाम स्वरूप हुआ था। नेक्स्ट है कि राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण योजना की शुरुआत कब हुआ? तो 2005 में। अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस 21 सितंबर को प्रत्येक वर्ष। आ, रमन किस राज्य का रंगमंच है? रमन किस राज्य का रंगमंच है? तो उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र का, उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र। अंकिया नाट ये असम के संबंध है, अंकिया नाट असम से संबंधित है। बेतम चरला पूरा पाषाण कालीन स्थल है, ये पड़ता है आंध्र प्रदेश में कुर्नूल गुफाओं के अंतर्गत गिचलूर में देखने को मिलता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारा बनता है कि भीमबेटका और हथनौर कहाँ पर देखने को मिलता है? तो भीमबेटका मध्य प्रदेश, हथनौर मध्य प्रदेश, इनाम गांव और नेवाड़ नेवादा जो है ये आपका पड़ता है महाराष्ट्र के अंतर्गत। नेक्स्ट ये बनता है कि कोरतालियार घाटी पड़ता है कहाँ पर? तमिलनाडु में। कोरतालियार घाटी तमिलनाडु के अंतर्गत। रकत ए आलमगीरी की रचना किसने की थी? औरंगजेब ने किया था। चोल वंश का राज्य राजस्व अधिकारी को किस नाम से जानते थे? सेरुन सेरुद्रम के नाम से जानते थे। सेरुद्रम चोल वंश के राजस्व अधिकारी को सेरुद्रम कहा जाता था। और भूमि कर जो था कड़िका दान, कड़िका दान। जब्त राजस्व प्रणाली की शुरुआत अकबर ने किया था। जब्त राजस्व प्रणाली की शुरुआत अकबर ने किस अधिनियम के माध्यम से ईसाई मशीनरियों को भारत में प्रवेश करने की और ईसाई धर्म का प्रचार करने की अनुमति मिली? तो चार्टर अधिनियम 1813 के अंतर्गत। और चार्टर अधिनियम 1813 के अंतर्गत ही प्रत्येक वर्ष शिक्षा पर एक लाख रुपए खर्च करने की बात कही गई थी। 1919 में दिल्ली में हुए अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे? तो महात्मा गांधी को अध्यक्ष बनाया गया था और ये आपका नई दिल्ली में हुआ था। अगला प्रश्न, खिलाफत दिवस 17 अक्टूबर 1919 को राजनीतिक सुधार के लिए आंदोलन शुरू करने वाले पहले भारतीय कौन थे? राजनीतिक सुधार के लिए आंदोलन शुरू करने वाले पहले भारतीय राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय। इसके बाद देखिए अगला प्रश्न ये है कि शुक्ल यजुर्वेद की संहिता को क्या कहते हैं? तो इसे हम लोग बाज सेनई के नाम से जानते हैं, बाज सेनई के नाम से जानते हैं। पशुपालन के साक्ष्य प्राप्त होने लगे मध्य पाषाण काल से और सबसे पहला आदमगढ़ मध्य प्रदेश के और बागौर राजस्थान के स्थल से प्राप्त हुआ था पशुपालन के साक्ष्य। हुलास नामक सिंधु सभ्यता केंद्र कहाँ स्थित था? हुलास ये उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में देखने को मिलता है, ठीक है, सहारनपुर में देखने को मिलता है। अदीना मस्जिद पंडुआ में, पंडुआ जो कि अदीना मस्जिद पंडुआ पश्चिम बंगाल के सिकंदर शाह ने इसका निर्माण कराया था।
रसिक प्रिया किसकी रचना है? तो रसिक प्रिया आचार्य केशवदास, आचार्य केशवदास की रचना है। और रामचंद्र रामचंद्रिका भी और कवि प्रिया, इन तीनों यानी इन तीनों की रचना आचार्य केशवदास ने किया था। रसिक प्रिया और कवि प्रिया हमेशा पूछा जाता रहता है, केशवदास याद रखना है। लाल दरवाज़ा मस्जिद जौनपुर में, लाल दरवाज़ा मस्जिद जौनपुर में, खादिल दरवाज़ा गौड़ और तीन दरवाज़ा जो कि अहमदाबाद के अंतर्गत देखने को मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट, किस मुगल शासक के समय में कुछ परगनों को एक में मिलाकर के एक नई चकला का संगठन किया गया था? तो चकला शाहजहां ने। दिल्ली के पुराना किला के सामने खैरुल मंजिल नामक मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? माहम आंग, आंग, अनगा, ठीक है, माहम अनगा जो कि एक मदरसा था ये खैरुल मंजिल। अहोम विद्रोह 1828 में गुमधर कुंवर, गोमधर कुंवर, ठीक है, याद कैसे रखते हैं? होम, अहोम घर, ठीक है, गोमधर घर याद रख लीजिए। मृदा की संरचना एवं उसके घटकों को क्या कहा जाता है? तो डडेफिक, ठीक है, मृदा की संरचना और उसके घटकों को कहा जाता है डडेफिक। विश्व प्रसिद्ध भगवान वेंकटेश्वर तिरुपति का मंदिर पहाड़ी पर स्थित है। किस पहाड़ी पर? तो शेष शेषाचलम पर्वत श्रृंखला पर या फिर शेषाचलम पर्वत श्रेणी पर स्थित है। शिवराय पहाड़ियाँ तमिलनाडु में पड़ता है। जवादी पहाड़ियाँ भी तमिलनाडु में अंतर्हित आता है। सुल्तान आ, सुल्ताना अन, अनाव ए शाही किसकी किस्म है? तो ये अंगूर की किस्म है। सुल्ताना या फिर अनाव ए शाही किसकी किस्म है? अंगूर की किस्म है। वनस्पति जलवायु का सही सूचक है। वनस्पति जलवायु का सही सूचक है किसने कहा था? कोपेन ने कहा था। गिब्सन जो रेगिस्तान है वो आपका पड़ता है पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया के अंतर्गत। बाघ परियोजना एक अप्रैल 1973 यानी टाइगर जो प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया था 1973 में, कैलाश संखला इसके निदेशक थे, ठीक है, यानी कैलाश संखला को इसका सचिव भी कह सकते हैं बनाया गया था। भारत का प्रथम national centre for marine biodiversity किस शहर में स्थित है? जामनगर में स्थित है। सोनरन जो ये आपका रेगिस्तान पड़ता है यूएसए के अंतर्गत, तकलामाकन चीन के अंतर्गत, चीन के सिक्यांग में, और काराकुम जो है वो तुर्कमेनिस्तान के अंतर्गत देखने को मिलता है। सभी को याद रखिए जितने भी चीज़ यहाँ पे बताई जा रही अच्छे से। नेक्स्ट है डाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना 1981 में जम्मू कश्मीर में हंगुल के लिए फेमस है। जैव विविधता दिवस प्रत्येक वर्ष 22 मई को मनाते हैं। जैव विविधता दिवस प्रत्येक वर्ष 22 मई को मनाया जाता है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आज के लिए छोटा सा वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, और अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करिए। चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। हम मिलते हैं आपके साथ इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.